Hey guys, welcome to my channel Somya Tarot card reading. और इस समय पर क्या एनर्जीज है डियर गाइस, आपके पर्सन की क्या है फीलिंग्स, आपके पर्सन की टैरो कार्ड में देखेंगे। सो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन ऑन हो जाए और मैं जैसे ही रीडिंग करूँ मेरी रीडिंग का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो देखते हैं कि आपके जो पर्सन है उनकी फीलिंग्स आपके लिए क्या है। और मैं पहले से ही बताकर आज की टैरो card reading कर रही हूँ ताकि आपको समझने में भी आसानी हो और आपको ये भी डिसाइड करने में आसानी हो कि मुझे ये रीडिंग देखनी चाहिए या नहीं। आज की रीडिंग में नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन वालों के लिए कर रही हूँ। अगर आप किसी नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं, आपके पार्टनर के साथ आपकी प्रॉपर तरीके से बातचीत नहीं हो रही, उनके और आपके बीच में डिस्टर्बेंस है, क्लियरिटी प्रॉपर नहीं मिल रही है, रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा ऑन ऑफ सिचुएशन हो रही है, तो आज की रीडिंग आप देख सकते हैं। आज की रीडिंग मैं करने ही जा रही हूँ नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन वालों के लिए कि आपका नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन कब ख़त्म होगा, कब वो शुभ घड़ी आएगी जब आपके पर्सन आपसे बात करेंगे, उनका कोई कॉल आएगा प्यार भरा, उनका कोई मैसेज आएगा, है ना, वो घड़ी कब आएगी। तो चलिए देखते हैं क्या ऐसा पॉसिबल होगा, क्या एनर्जीज है, क्या वो सोच रहे हैं आपको लेकर, क्या कुछ ऐसा है जो उनके दिमाग में आपको लेकर चलता रहता है जिसके बारे में आपको पता भी नहीं है। वो सारी चीज़ों को मैं बताने वाली हूँ टैरो कार्ड से देखकर। तो जनरल कलेक्टिव टाइमलेस रीडिंग है, तो सभी लोग देख सकते हैं, बट हर किसी के साथ रेजोनेट हो जाए पॉसिबल नहीं है। आपके साथ अगर मेरी टैरो card reading रेजोनेट हो जाती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, मैं भी जानना चाहती हूँ कितना रेजोनेट करता है। सो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। और बता देती हूँ कि आज के लिए अभी अपॉइंटमेंट लाइन को मैंने ओपन कर दिया है। अगर आपको बुक करनी है अपनी रीडिंग तो आप तुरंत जल्दी से जाकर अपनी रीडिंग बुक कर सकते हैं, क्योंकि अभी ओपन जो अपॉइंटमेंट लाइन है वो ओपन है। क्लोज़ होने से पहले आप अपनी रीडिंग बुक कर सकते हैं यदि आप चाहते हैं तो। नंबर को नोट कर लीजिएगा, nine five four zero one one nine six five zero. ये जो नंबर मैंने बोला है इस नंबर पर मैसेज कर कर आप अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं, पेड सर्विस है। तो चलिए भाई, बॉटम ऑफ the card तो यहाँ पर गोइंग विद the flow की तरफ आया है। आप देख रहे हो bottom of the card full energy से है भरा हुआ।
क्या कह रहा है बॉटम ऑफ the card? आप सोच रहे होगे इतने सारे कार्ड लेकर मैं बॉटम ऑफ the card बता रही हूँ। हाँ, मुझे इसमें एनर्जी फील हो रही है इसलिए मैं बता रही हूँ। बॉटम ऑफ the card की एनर्जीज यहाँ पर ये कह रही है कि इस समय पर कुछ ऐसी सिचुएशन है कि पार्टनर बात करना चाहते हैं, लेकिन बात करना चाहते हैं से मतलब नहीं होता है, वो अपनी फीलिंग तो शेयर करें, है ना। क्योंकि मैं साफ देख रही हूँ टैरो कार्ड के अकॉर्डिंग आपका नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन पिछले काफ़ी टाइम से है। मेरे को यहाँ पर स्ट्रेस के कार्ड से साफ दिखाई दे रहा है। आप ये कार्ड देख रहे होगे स्ट्रेस का, ये कार्ड आपके पार्टनर की तरफ से आया है। कुछ ना कुछ तो ऐसा है जो इस समय वो स्ट्रेस कर रहे हैं। प्रेजेंट जो सिचुएशन है आपके पर्सन की, वो यहाँ पर ये कह रही है कि बहुत ज़्यादा ये पर्सन स्ट्रेस में हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में हो रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं उन्हें आपको मिस कर रहे हैं, या कुछ ऐसी बात है जो वो आपके साथ शेयर करना चाहते हैं, या कुछ ऐसी इस समय की उनकी लाइफ में प्रॉब्लम है, कुछ इश्यूज़ हैं, अकेलापन है, किसी तरह की कुछ आ, कुछ लाइक कभी कभी समटाइम्स हो जाती है ना कि हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है कोई एक इंसान हो, है ना, जिससे हम अपनी बात शेयर कर सकें, अपनी फीलिंग शेयर कर सकें, है ना। तो वही चीज़ मुझे यहाँ पर आपके पर्सन की दिखाई दे रही है, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में लग रहे हैं और मुझे लग रहा है कि इन्हें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है आपकी, आपके प्यार की, आपके सपोर्ट की। तो ये कार्ड मुझे यहाँ पर दिख रहा है जो कि ये भी कह रहा है कि नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन को अब ये पर्सन ख़त्म करना चाहते हैं और आपके साथ अपनी भावनाओं को, अपने रिलेशनशिप को दोबारा से शुरुआत करना चाहते हैं। इफ़ अगर अभी तक आपके पर्सन ने कोई भी बात आपसे की ही नहीं है, आपके रिलेशनशिप स्टार्ट तो हुआ है, आप पसंद तो करते हो, लेकिन उनकी तरफ से बिल्कुल पता नहीं चल पा रहा है, तो ये कार्ड यहाँ पर ये कह रहा है कि बहुत जल्द ये पर्सन आपके साथ अपनी फीलिंग को शेयर करने वाले हैं। गोइंग विद the flow की एनर्जीज आज बहुत कुछ कह रही है, बहुत ज़्यादा। The outsider का कार्ड भी गोइंग विद the flow से ही अटैच आ रहा है। ये कार्ड भी यहाँ पर ये कह रहा है कि आपके पर्सन ने, देखिए कार्ड की एनर्जीज के अकॉर्डिंग कार्ड की एनर्जीज के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो इस समय ब्लॉक कॉन्टैक्ट हो रखा है, ठीक है। ये कार्ड मोस्टली जब ही आता है जब कुछ ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें सामने वाले ने आपको ब्लॉक तो कर दिया है, ठीक है, चाहे वो आपका मेल पर्सन हो, चाहे आपका वो फीमेल पर्सन हो, चाहे उनके साथ आपका रिश्ता कोई भी हो, सामने वाले ने आपको ब्लॉक तो कर दिया है, वो आपसे बात नहीं कर रहा है, आपके साथ अपने प्यार की फीलिंग अपनी शेयर नहीं कर रहा है, कुछ मजबूरियां हैं उसकी, कुछ परेशानियां हैं, वो आपकी तरफ उसका दिमाग लगा हुआ है, वो आपकी तरफ बराबर देख रहा है, चाहे वो चुपके से देखे और सामने से ना देखे, नज़रें बचा के देखे, सोशल मीडिया के थ्रू देखे, लेकिन उसका ध्यान, उसका दिमाग, उसकी नज़रें आप पर हैं, पूरी तरीके से हैं। और वो आपको ब्लॉक भी करके बैठा हुआ है, क्योंकि कहीं ना कुछ कुछ सिचुएशन ही ऐसी है कि वो ब्लॉक करके बैठा हुआ है ये पर्सन। लेकिन अब ये नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन को यहाँ पर ख़त्म करना चाहते हैं ये पर्सन। इनकी जो एनर्जीज आ रही है वो यहाँ पर ये आ रही है कि ये आपके साथ अपने रिलेशनशिप को आगे लेकर जाना चाहते हैं। मतलब अब ये कार्ड तो बहुत कुछ कह रहा है, एक आध चीज़ तो कह नहीं रहा है, ये कार्ड बहुत सारी बातों को बता रहा है। और ये कार्ड ये कह रहा है कि अगर यदि मैं अभी राशियाँ भी बताऊंगी ताकि आपको थोड़ा सा ये श्योरिटी हो जाती है राशियों से और अल्फ़ाबेट से कि भाई एनर्जीज आपके साथ कितना मैच कर रही है, है ना। तो ये क्या चाहते हैं, ये कार्ड तो शादी तक जाता है, ये कार्ड तो मैरिज तक जा रहा है, ये कार्ड तो ये भी कह रहा है कि ये इंसान की इच्छा है कि आपके साथ मैरिज करें। अब हो सकता है कि आपका रिश्ता कोई ऐसा हो जिसमें मैरिज तो करनी ही नहीं है, तो आप इस एनर्जीज़ को ना लें। लेकिन हाँ, अगर ये एनर्जीज़ आपको मैरिज तक जाती हो और आपकी हाँ इच्छा है और आप और आपके पर्सन दोनों ने इस चीज़ के बारे में काफ़ी ज़्यादा पहले बात की है, या फिर आप सोच रहे हो कि हाँ भाई हमें मैरिज करनी चाहिए, हमारा रिश्ता तो बहुत ही अच्छा है, बहुत ब्यूटीफुल है, हमें अपने रिलेशनशिप को मैरिज तक लेके जाना चाहिए, तो आज ये पर्सन इतने ज़्यादा अपनी लाइफ के ऐसे दौर में है, ऐसी सिचुएशन में है कि ये मतलब कुछ डिसीज़न लेना चाहते हैं, है ना, कुछ ऐसे फैसले लेना चाहते हैं जिसमें इनके साथ आपका रिलेशनशिप स्टेबल हो जाए, क्योंकि इन्हें स्टेबिलिटी की ज़रूरत है। तो यहाँ पर ये एनर्जीज और जो ब्लॉक किया हुआ है उस ब्लॉकेजेस की वजह से कल तक जिसने आपको खुद से ब्लॉक किया था, आज वो ब्लॉक की वजह से वो खुद ही परेशान होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पर ये एनर्जीज मेरे को शो हो रही है, ठीक है। सो, अच्छा, दूसरी चीज़, कुछ चीज़ें और भी बता बता देती हूँ, then फिर राशिफल बताऊंगी तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। देखो, कुछ यहाँ पर आ, कुछ ऐसी सिचुएशन भी दिख रही हैं। हालांकि ये जो कार्ड है इसमें जो एनर्जीज आ रही हैं वो मोस्टली एनर्जीज ऐसी आ रही हैं कि जैसे आ, जो नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन आपका हुआ है या कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं जिनके बारे में मतलब आपके पर्सन आपसे शेयर करना चाहते हैं बट वो कर नहीं रहे हैं, जाहिर सी बात है। मतलब नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में मुझे एनर्जीज कंट्रोल में दिख रही है, सब कोई अदर पर्सन की, आपके पर्सन की एनर्जीज और आपकी energies I mean to say control है किसी अदर पर्सन के हाथों में, तो ये चीज़ भी यहाँ पर दिख रही है। एंड क्योंकि मैजिकल एनर्जीज़ को भी रिप्रेजेंट कर रहा है ये कार्ड, तो मे बी आपके पर्सन जो है वो एनर्जीज उनकी स्ट्रक हो चुकी है आपके साथ। तो ऐसे में क्या होता है ना कि जब एनर्जीज स्ट्रक हो जाती है तो मोस्टली कनेक्शन हो कनेक्ट होने होते होते रुक जाता है रिलेशनशिप और कनेक्ट नहीं हो पाता है। तो यहाँ पर आपके पर्सन के साथ भी यही हो रहा है कि कुछ मैजिकल या कुछ एनर्जीज ऐसी हैं जो कि आप, अगर मैं आपकी बात करूँ तो ये एनर्जीज आपके करियर को प्रभावित कर रही होगी, आपके करियर पर इफेक्ट डाल रही होगी, जिससे आपके करियर में अप एंड डाउन जरूर हो रहा होगा, करियर में प्रॉब्लम्स आ रही होंगी, करियर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स, कहीं कहीं तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो रही है, बिजनेस में एकदम से लॉसेज हो जाना या फिर आपका पूरा एफर्ट्स डालने के बाद भी बिजनेस ग्रो नहीं करना, ये सारे मैजिकल इफेक्ट ही हैं। Then health issues आना या बहुत ज़्यादा पहले से बहुत ज़्यादा वीक हो जाना या दिन रात स्ट्रेस करना, तो ये सारे सी की सारी जो एनर्जीज़ हैं वो मैजिक एनर्जीज़ जो है वो कंट्रोलिंग एनर्जीज़ की वजह से इफेक्ट करती हैं। निगेटिव एनर्जीज़ यहाँ दिख रही हैं जिसकी वजह से ऐसा हो सकता है आपके साथ इस तरह की एनर्जीज़ में, ठीक है। सो यहाँ पर मैं राशि बता देती हूँ आपको। हालांकि स्ट्रेस का कार्ड है और ये स्ट्रेस का कार्ड यहाँ पर यही बता रहा है कि कुछ फियर भी है। हो सकता है कि आप लोग किसी सेम वर्किंग प्लेस पर हो, ठीक है। मैं एक एग्जांपल बता देती हूँ कि यहाँ पर ऐसी चीज़ें दिख रही है कि आप और आपके पर्सन किसी सेम वर्किंग प्लेस पर हो, है ना, या फैमिली से भी हो सकते हो आप, या ये पर्सन आपकी किसी फैमिली से हो सकता है। आ, इनके साथ रिलेशनशिप आपका लव रिलेशनशिप, कोई one side single married extra married relationship भी हो सकता है यहाँ पर जो जो दिख रहा है मेरे को। और परिवार से रिलेटेड भी पर्सन यहाँ पर दिख रहा है, ये फैमिली में कहीं दूर के रिलेशनशिप है, या फिर मैंने बोला वर्किंग प्लेस पर, या फिर लॉन्ग डिस्टेंस तो खैर होता होगा ही क्योंकि यहाँ पर एनर्जीज है, लेकिन कुछ सिचुएशन ऐसी दिख रही हैं जिसमें आ, ये पर्सन पास होकर भी अपने दिल की बात जो है ना वो शेयर नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। मतलब कुछ डर है किसी चीज़ का, किसी बात का फियर है, और ये फियर की वजह से वो जैसे स्टेप लेना भी चाहे, आपके साथ कांटेक्ट करके स्टेप लेना चाहे, रिलेशनशिप को आगे बढ़ाना चाहे, क्योंकि चाहते हैं, ये ट्रस्ट का कार्ड भी है ना, चाहते हैं। मैंने आपको बोला था ना यहाँ पर कार्ड है कि भाई वो मैरिज तक चा, जाना चाहते हैं, क्योंकि इनकी जो ज़िंदगी है या जो इनकी लाइफ है इसमें हैप्पीनेस, खुशियाँ नहीं हैं और ये चाहते हैं कि ये अप, अपनी लाइफ में आगे बढ़ें और इन्हें आप बहुत ज़्यादा पसंद हो। ये भी मैं आपको बता देती हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा इनके एनर्जीज़ को देखकर लग रहा है कि आप इन्हें बहुत ज़्यादा पसंद हो और इनके साथ आपका एक कनेक्शन आपको फील होता होगा। जब भी आप इनके कनेक्ट होते होगे, आसपास होते होगे या इनसे बात करते होगे या इनको देखते होगे, है ना, तो आपको एक कनेक्शन सा फील होता होगा। ऐसा लगता होगा इनको देखकर कि जैसे ये पर्सन के साथ तो मेरा बहुत पुराना रिश्ता है, कोई नया पार्टनर या कोई नया इंसान नहीं है ये। तो ये चीज़ भी इनके साथ आपकी होगी, क्योंकि जब सोल किसी की किसी के साथ कनेक्ट होती है तो अक्सर कर यही चीज़ आती है, वरना हज़ार दस सौ लोग भी खड़े होंगे। आप किसी ऐसी जगह, आप मतलब अगर आप कोई जर्नी आप सफ़र कर रहे हैं या आप किसी ऐसी प्लेस पर हैं जहाँ बहुत भीड़ भाड़ है, वहाँ पर भी इतने सारे लोग होते हैं, लेकिन कभी कभी समटाइम्स ऐसा हो जाता है कि अगर किसी की सोल किसी के साथ कनेक्ट है तो दस लोगों की दस लोगों की भीड़ में भी ना उस इंसान की आवाज़ आपको सुनाई देगी, उसका आपका ध्यान उस इंसान के पास जाएगा। तो कहीं ना कहीं ये कनेक्शन होते हैं जो टकरा जाते हैं, जो सोल कनेक्ट होती है उन्हीं के होते हैं ये। तो इनके साथ आपका जो कनेक्शन मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो अभी मैं राशियाँ बता देती हूँ आपको, राशियाँ मुझे कौन सी दिखाई दे रही हैं यहाँ पर। तो एरीज है, स्कॉर्पियो पाइसिस है, लिब्रा है, जेमिनी टॉरस है और स्कॉर्पियो है, लियो कैंसर है, सैजिटेरियस है एंड एरीज दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। अल्फ़ाबेट है यहाँ पर एच आर है, पी के है, टी है, V F A N M S L है, यू है। तो ये अल्फ़ाबेट मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं एंड are alphabet also, ठीक है। सो सो तो यहाँ पर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में जो एनर्जीज मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है वो एनर्जीज मोस्टली यहाँ पर यही आ रही है अभी भी कि कार्ड में देखकर आपके पर्सन की इनको डिफाइन भी करूँगी मैं। आपके पर्सन स्ट्रेस में है। दूसरी चीज़, ये अपनी भावनाएं आपके साथ शेयर नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन मन में बहुत सारा कुछ है और जिस दिन भी ये आपको अपनी भावनाएं अपनी फीलिंग बताएंगे प्रॉपर तरीके से बताएंगे। हाँ, एक चीज़ ये भी कहना चाहूँगी मैं, डिफाइन करने के बाद ही बोलूँगी तो ही ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि मेरे को ना यहाँ पर कुछ एनर्जीज़ में यस, कुछ एनर्जीज में मुझे यहाँ पर मैरिज का योग दिखाई दे रहा है और शादी का भी योग दिखाई दे रहा है, और कुछ में मुझे आप लोगों का बीच में रिलेशनशिप भी होते हुए दिखाई दे रहा है। ठीक है, कुछ एनर्जीज यहाँ पर ऐसी दिख रही हैं जिसमें मैरिज होने के चांसेस हैं, बहुत ज़्यादा होने के मैरिज चांसेस हैं, आगे जाके फ्यूचर में मैरिज हो सकती है। दूसरा, कुछ एनर्जीज में मुझे यहाँ पर आप दोनों के बीच में रिलेशनशिप होता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर आप मतलब आपके पर्सन जो है वो खुद हो सकता है कि आपको आगे जा आप बढ़ के अपने से प्रपोज कर सकते हैं, अपनी फीलिंग शेयर कर सकते हैं। ये चीज़ मुझे दिखाई दे रही है क्योंकि अभी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसमें वो हैंगमैन वाली सिचुएशन में हो सकते हैं, वो अपनी फीलिंग को छुपा रहे हैं, हाइड कर रहे हैं। बट मोस्टली एनर्जीज में जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन बना हुआ है वो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन ट्रस्ट के कार्ड के साथ यहाँ पर मुझे दी एंड होता हुआ दिखाई दे रहा है। एनर्जीज यहाँ पर ये कह रही है कि बहुत जल्द आप दोनों के बीच में प्रॉपर तरीके से बातचीत होगी, क्योंकि पर्सन बहुत ज़्यादा उनका जो झुकाव है वो आपकी तरफ मुझे दिखाई दे रहा है, ये कह रही है एनर्जीज। अगर आप मुझसे बिल्कुल पर्सनली तौर पर अपने पर्सन का नाम और प्लेस के साथ ही रीडिंग लेना चाहते हैं तो आज आप बुक कर सकते हैं अपनी रीडिंग को, और अपना नाम देना होगा, अपना प्लेस, बर्थ डिटेल है तो बहुत अच्छी बात है, दे सकते हैं रीडिंग के लिए। And take care, bye bye.